हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रकाश और आप देख रहे हैं मिसन अबरॉड दोस्तों मिसन अबरॉड चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं बात करने जा रहा हूँ कैनेडा प्यार के बारे में जो कि मैंने इस पेसलिए वीडियो बनाई है उन लोगों के लिए जो ट्रक ड्राइविंग के लिए जा रहे हैं कुछ लोगों का कहना है कि ट्रॉक ड्राइवर जो होते हैं उनको वहाँ पे प्यार नहीं मिलती है वो इमिग्रेट नहीं हो सकते हैं तो यह एक जूटी अपवा है जूटी बात हैं आप इसका डिस्क्रिप्शन कैनेडा की वेब गवर्मेंट वेबसाइट सी एसी वेबसाइट में जाकर भी चेक कर सकते हैं बट मैं यहां पे आपको एक्स्प्लेन करने जा रहा हूं तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले सारे वीवर्ट से रिक्वेस्ट करूंगा जिन्हों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्ली चैनल को सब्सक्राइब करें तो जहां पे हम बात कर रहे हैं कि आप जो ट्रॉक ड्राइवर्स हैं उनको कैनेडा में पियार मिल सकती है कि नहीं येस उनको कैनेडा पियार मिल सकती है अब यह process कैसे है और आपको क्या करना है eligibility क्या है मैं explain कर रहा हूं इससे पहले अगर आपने Canada truck driver का license के बारे में information नहीं लिए आप जानना चाहते हैं तो यह video मैंने बनाई थी how to apply for truck driver license in Canada दूसरा था how to get truck driver work permit in Canada तो पहले तो आपने क्या करना है आपने license लेना है license कैसे लेना है इसकी process वीडियो में totally है then आपने work permit वहाँ पे किसी employer से work permit लेना है ठीक है job offer लेना है then आपको BC से work permit issue हो जाएगा ठीक है आप वहाँ पे काम करना लग जाएगे तो मैं बात कर रहा हूं आज BC की British Columbia PNP आप Canada PR ले सकते हैं अगर आप BC PNP के through अगर आप immigrant होते हैं तो आपको प्यार मिल सकती है तो आपने क्या करना है यहाँ पे आपने BC PNP में apply करना है यहाँ पे यह जो category है हमारी truck drivers की अगर हम बात करें long haul truck drivers या फिर tractor drivers या फिर किसी भी तरह के जो drivers है heavy truck drivers तो उनकी जो category आती है वो entry level and semi skilled workers में count होती है और BC PNP entry level and semi skilled workers को PR issue करती है तो यहाँ पे देखते हैं what is eligibility for PR in BC for semi skilled workers और entry level workers फिर्स्ट है you must have valid job offer from Canadian employer with no ending date आपके पास एक valid job offer होना चाहिए Canadian employer से जो की valid हो without I mean जिसको आप open work permit भी बोल सकते हैं या फिर आपके पास जो contract है आपका उसमें कोई timing ना लिखा हो कि आप 2 साल के लिए contract पे हैं तर 5 साल के लिए contract पे हैं at least उसमें जो आपकी जो ending date है वो नहीं होनी चाहिए आपके पास एक valid job offer होना चाहिए job offer simply यह होगा कि आपको वहाँ पे यह job offer मिला है कि आप इस company में काम कर सकते हैं उसमें कुछ और आपकी और restrictions नहीं होगी ठीक है इस तरीके का आपने job offer लेना है दूसरा है यह जोब profile should fall under noc listing category 7 and category D अब जैसे लांग होल ड्रावर्स हैं या फिर heavy truck drivers हैं tractor drivers हैं इनकी category c noc जो listing है national occupation classification listing जो की Canada government की आपके जो occupations हैं उसको classify करने के लिए उसको categorize करने के लिए उन्होंने listing की हुई है कि आपकी जो job profile है वो C or D category में होनी चाहिए ओके third है you should have nine month continuous work experience in Canada आपके पास 9 मैने का work experience होना चाहिए बिना किसी break है continue आपने nine month तक काम करना है उसके बाद आप PR के लिए apply कर सकते हैं ऐसा नहीं करना कि आपने one month एक company में काम किया फिर six month तुसरी company में फिर two month किसी और company में ऐसा नहीं करना अगर आप PR के बारे में सोच रहे हैं वहाँ पे immigrant होने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको यहाँ पे nine month continuous एक company में काम करना पड़ेगा ओके इसके बाद alerts required हैं आपके English language आपको जरूरी है अब यह इतना high level नहीं है जैसे कि यह C और D category है तो आपको यहाँ पे CLB five or six में हो जाएगा ठेक है और यह आप easily CLB five and six easily obtain कर सकते हैं अगला है if you are immigrating with family you must show the minimum balance in your account I mean मैं आपे बात कर रहा हूं fund की आप जब अगर आप family के साथ अपने kids के साथ वाइप के साथ वहाँ पे emigrate होना चाह रहे है जब apply करेंगे तो आपको अपना bank balance show करना पड़ेगा ठीक है और यह bank balance कितना show to support your family अब देखिए आपकी जो regular income है वो regular होनी चाहिए ऐसा नहीं कि आप दो दिन काम किया charging off है तो continue आपका आपका ऐसा जैसे वहाँ पी जो regular schedule है 8 hours per day ठीक है या फिर 48 hours per week इसे साथ से जो भी आपका regular income है जिसको आपर regular income का source माना जाता है वो होना चाहिए ठीक है अब immigration process क्या है in BC immigration process in British Columbia for truck drivers how truck drivers can immigrate in Canada okay सबसे पहला process है create your profile on pnp application.gov.bc.ca आपने इस link पे जाना है इस website पे जाना है और उसके बाद आपने अपना यहां पे account create करना है ठीक है यह बहुत ही easy है आप जब आप इस website पे जाएंगे तो आपको automatic पता चल जाएगा ठीक है उसके बाद जैसे आपने अपना account create कर लिया है उसके बाद आप अपने सारे details को वहाँ पे insert करेंगे I mean upload करेंगे अगर किसी document की requirement है तो वह आप वहाँ पे upload करने का ठीक है जैसा कि मैंने पहले एक वीडियो में explain किया था express entry system उसमें क्या होता है कि आप आपके points बनते हैं यह पूल सिस्टम होता है ठीक है सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी जो यह पीन पी है यहां पे भी आपका पूल सिस्टम होगा जैसे आपने डॉक्यमिन्स अप्लोड कर दी आपने details आपे insert कर दी सारी details आपने फिल अप करदी उसके भाद आपका है स्केबाद है है उसके बाद क्या होगा आपका जो scoring होगी scoring किस तरीचे से होगी आपका scoring आपका work experience का score है आपका education का score है आपका English language का score है उसे साब से समय point आपको मिलते हैं ठीक है जो point फिल सारे चोटे-चोटे चीजों के point मिलकर आप एक बड़ा सा number बना देंगे suppose आप 25 points आपको English language में मिले 10 points आपको education में मिले या फिर 120 points आपको experience पे मिले तो इसे साब से आपके 200 some point या 500 points हो गए या 400 points हो गया ठीक है मान के चले आपके 400 points है then इसी तरीके से बहुत सारे लोगों ने apply किया होता है तो फिर उसमें क्या होता है कि सब लोग एक उनने category बिना रखे कि 400 से उपर अगर जिनके points है उनको एक pool में रखा जाएगा 400 से 450 तक जिनके points है उनको एक pool में रखा जाएगा ठीक है तो इसके इसाब से फिर उनमें draw निकालते हैं मन्तली या फिर twice a month वो draw निकालते हैं तो draw में एक point निकलता है suppose वो 398 है ठीक है तो draw जो निकला है 398 का और आपका है 400 तो आपको आपको ITA आपको आजाएगा invitation to apply आपको आजाएगा तो जैसी आपको invitation to apply आता है तो आप immigration के लिए apply कर सकते हैं ठीक है जैसे आपको ITA आगया invitation to apply आगया उसके बाद आप automatic आपको हुआ के citizenship बन जाएंगे बस थोड़ा सा आपको wait करना पड़ेगा four to five maximum six month देन आपकी फर्दर processing होगी और आपको Canada की PR मिल जाएगी बड़ आपको यहां पर main point यह है कि आपने अपने जो documents है पूल में जो अपने जो भी points गेन करने हैं अपने इस point पर ध्यान देना है ठीक है कोई बड़ी बात नहीं है आप easily कर सकते हैं ठीक है COD category में वैसे कम लोग हैं और कम लोग ही apply करते हैं और कुछ लोग अमिन अगर हम बात करें 100 की तो 100 में से 40% PNP के थुरू apply कर रहे हैं 40% में से भी सपोज हम बात करते हैं 10% की वहां पे scoring नहीं हो पाती है कि वह documentation proper नहीं हो पाता 30% की 30% में से आप apply करके अपना point system अगर अच्छा गेन करते हैं तो आपको वहां पे invitation to apply आजाएगा और आप वहां पे थोड़े processing के बाद document processing के बाद आप वहां पे citizen बन सकते हैं so you can you receive your Canadian citizenship ये बहुत ही easy process है और truck drivers के लिए ठीक है तो फ्रेंट्स आपको ये समझ में आगया कि truck driver को Canada में PR मिलती है ओके अब हम बात करेंगे truck drivers salary in Canada बहुत सारी लोगों ने मुझे email भी किया हुआ है बहुत सारी लोगों ने मुझे comments भी किये हुए कि truck drivers की salary क्या होती है ठीक है अब truck driver की salary मैं आज आपको explain करने वाला हूँ ठीक है 2016 की जो study है जो analytics जो है 2016 के उसमें early pay wage जो average out है अगर हम पूरे Canada में average out कर रहे हैं तो ये है 21 डालर पर hour की ठीक है और yearly average salary जो जाती है 49,000 per year अगर आप इसको रुपे में change करेंगे तो बहुत ज्यादा हो जाए 25-60 लाग रुपे ठीक है तो ये है आपका early wage 2016 के according but हम बात करते हैं अगर अब बात करें 2017 की wages according to province ठीक है Canada में Alberta की बात करें तो 18 डालर minimum 18 डालर minimum per hour मिला था ठीक है कम से कम बात करें maximum जो गया था 26 डालर और high जो गया था 39 sorry यहां जो median है 26 है high जो है 39 उसी तरह के थे ब्रेटिश को लंबिया 15 median है 24.95 high जो है 35 डालर इसी तरह के यहां पर देखे सस्कारशन में 15.38 then 23.63 max जो गया था 35 अंटारियो में 13 डालर low median 20 डालर and high 29 डालर क्यूबेक में देखे 13 डालर 5 13 डालर 50 सेंट आपका क्यूबेक में मैक्सिम जो गया था आपका 26 डालर अब देखते हैं यहां पर highest किसमा गया है कौन सी अलबर्टा में देखे 39 डालर पर आवर के हिसाब से आपका यह सेलरी ओके अब यह बात करते हैं लांग हॉल ट्रक डायवर्स की पर मंथ ठीक है अब यह देखे यहां पर इतना डिफ्रेंट डालर पर मंथ ठीक है अब यह देखे यहां पर कितना डिफ्रेंट क्यों है चलिए हम बात करते हैं अंटारियो सेलरी का यह है आपका hourly payment है अंटारियो का hourly payment देखिए 17 डालर 86 है जो करेंट का है अभी यह चल रहा है 17 86 है 28 60 maximum जो जा रहा है भी ठीक है यहां देखिए 29 इसलिए दिखा रहे हैं पर maximum है जो minimum आपको मिल सकता है वह है जो मेडियन दिखा रहा है ठीक है और यह तोल्कर डिपेंड करता है कि आप कहां पर जॉब कर रहे हैं किस environment में जॉब कर रहा है आपकी category क्या है यह आप टेक्टर ड्राइबर हैं यह हैवी ट्रॉक ड्राइबर हैं यह पिर लॉंग हाल ड्राइबर हैं और किस रूट से ड् ठीक है, अब salary also depends on your experience, so gain some experience from your host country and abroad, जो salary है वो depend करता आपके experience पर, जो अगर आपके पास कुछ experience इंडिया से है, कुछ abroad का experience है, जैसे कुछ friends है, साउडी में जो drive करते हैं, दुबही में drive करते हैं, वो कैनिडा जाना चाहते हैं, तो उनका experience भी count होगा, ओके, यह देखे, pay by experience level for truck drivers, heavy truck trailer, अब यह देखे, यह है entry level, 0 to 5 years, यह 45,000 देखे, ठीक है, इसके बाद जैसे जैसे उपर जाते हैं, mid career, 5 to 10 years का जो experience है, 55,000 Canadian dollar, इसके बाद है, 10 to 20 years, आपका यह 50 के आसपास रहते हैं, ठीक है, यह mid career की बात करते हैं, late career जो 20 साल यह 20 साल के आसपास हैं, वो जाते हैं, 55 से उपर, ठीक है, तक यह है, आपका experience, totally experience पर यह based है, आपका जो salary होगा, but hourly, जो wages है, minimum आपका 13, 20, 17, यह depend करता है, आपकी state के ऊपर, और आपकी इस statement drive कर रहे हैं, किस environment drive कर रहे हैं, तो उसी के according आपकी salary भी है, ठीक है, और दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ, यह information आप लोगों के आप लोगों के लिए अच्छी है, और आपको यह पसंद आई है, तो सभी दोस्तों से request करेंगा कि please channel को like करें, share करें, और subscribe करना तो बनता है, तो मिलता हूँ अगले वीडियो में, लेकर आता हूँ कुछ अच्छी वीडियो आपके लिए, तब तक के लिए thank you, have a good day, bye bye, take care be safe